हेलो दोस्तों, आज मैं लेके आई हूँ आप सबके लिए कटहल के कोफ्ता बनाने की रेसिपी। आप घर पर ही कटहल का कोफ्ता बना सकते हैं, मसालेदार, बहुत ही ज़्यादा चटपटा टेस्टी बनता है। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम मसाला तैयार करेंगे। एक बॉल में हमें चाहिए पाँच हरी मिर्च, दो मीडियम साइज हमने प्याज कट कर लिया है। यहाँ पे हमने कुछ लहसुन की कलियाँ ली है, दो टुकड़ा अदरक का लिया है मैंने। अब यहाँ पे सभी मसाले का हमें मिक्सिंग में डाल के इसका एक बारीक पेस्ट बना लेना है। मसाला पेस्ट बनके तैयार है। अब इसमें दो तेज पत्ता, एक टुकड़ा दालचीनी का, यहाँ पे एक चम्मच हमने गरम मसाला लिया है, आधा चम्मच के करीब हल्दी पाउडर डाल देंगे, थोड़ा सा हम इसमें लाल मिर्च पाउडर डाल देते हैं। और ये हमारा सभी मसाला बनके तैयार है, तो इसे हम साइड में रख देते हैं। चलिए हमें आगे क्या करना है। कटहल का कोफ्ता बनाने के लिए हमने यहाँ पे कटहल को छोटे छोटे पीस में कट करके पाँच मिनट के लिए इसे लो फ्लेम पे पानी में उबाल लिया है। ये देखिए थोड़े से सॉफ्ट हो गए हैं। तो कटहल का कोफ्ता बनाने के लिए सबसे पहले हमें इसे जो है पानी में डाल के उबालना पड़ता है, तो हमने इसे इस तरह से उबाल लिया है। अब यहाँ पे हमें एक बड़ा वाला मिक्सिंग जार चाहिए। जितने भी कटहल को हमने उबाल के रखा है आधा हम इसमें डाल देते हैं, पाँच छः हरी मिर्च डाल देंगे। अब इसका ढक्कन लगा के जो है हमें इसका एक बारीक सा दरदरा जो है इसे पीस के तैयार कर लेना है। इस तरह से आप देख सकते हैं। ये देखिए बहुत ही ज़्यादा ये ना तो बारीक है और ना ही मोटा है, जितने भी पीसेस थे वो कट गई हैं। अब एक बाउल लेते हैं, सभी कटहल को हम इसमें जो है निकाल लेते हैं। इसी तरह से हमने कटहल को दो बार पीस के तैयार कर लिया है। ये देखिए ये एकदम कीमे के जैसे लग रहा है, ऐसे ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होना चाहिए। तो कटहल को हम साइड में रख देते हैं। यहाँ पे देखिए चना दाल को हमने तीन से चार घंटे के लिए भिगो के पानी में डाल के रख दिया था। बहुत ही अच्छी तरीके से ये सॉफ्ट हो गई हैं। इसे भी हम मिक्सिंग में डाल के बारीक पीस लेते हैं। और ये देखिए मैंने इसी तरह से जो है मिक्सिंग में डाल के दाल को भी पीस लिया है, ना तो बहुत ही ज़्यादा मोटा है ना पतला। अब यहाँ पे जो हमने कटहल को पीस के रखा है, अब जो हमने दाल को पीस के रखा है उसे हम डाल देते हैं इसमें। टेस्ट के हिसाब से नमक डालेंगे, आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच के करीब जीरा डाल देंगे। यहाँ पे हमने दो से तीन बारीक कटे हुए प्याज लिए हैं, इसे डाल देते हैं। बहुत ही अच्छे तरीके से इसे अपने हाथों से मिलाना है, बहुत ही अच्छे से ये जो है मिल जाना चाहिए इस तरह से। इसे जब हम इस तरह से मिला के जो है कटहल का कोफ्ता बनाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनेगा, बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी लगता है। बस इसी तरह से हमें अपने हाथों से बहुत ही अच्छे तरीके से इसे मिला लेना है। और आप देख सकते हैं मैंने इसे अच्छे से मिला लिया है। कोफ्ता बनाने के लिए एकदम परफेक्ट है।
अगर आप सब भी कटहल का कोफ्ता इस तरीके से बना रहे हैं, जब आप ये कटहल का मिक्सचर बना के रेडी करेंगे तो अगर आपको ये थोड़ा सा ड्राई लगता है तो आप इसमें पानी भी डाल सकते हैं। जो मैंने बनाया है वो एकदम से परफेक्ट है फ्राई करने के लिए। हाथों से इसे हम एक लोई बना के थोड़ा सा इसे दबा के हम टिक्की की शेप दे देते हैं और तेल को हमने रख दिया है पहले से गर्म होने के लिए और इसे हम इस तरह से देखिए गोल सा करके टिक्की बना के तैयार कर लेंगे। तो चलिए इसे हम फ्राई करते हैं। तेल जो है बहुत ही अच्छे तरीके से गर्म हो गया है। मैंने गैस को एकदम लो फ्लेम पे रखा है। अब देखिए जितने भी हमने टिक्की को बना के तैयार किया है एक एक करके हमें कढ़ाई में डाल देना है। इस बात का भी ध्यान रखना है कि इसे हमें लो फ्लेम पर ही फ्राई करना है, नहीं तो ये जो है तेल बहुत ही ज़्यादा गर्म होगा तो इसे जब हम फ्राई करेंगे तो वो जल जाएंगे। इस तरह से डालने के बाद दो मिनट बाद इसे हम पलट के दूसरे साइड भी जो है इसे हमें फ्राई कर लेना है। अगर आप चाहें तो इसे गोल शेप दे के भी फ्राई कर सकते हैं। इस तरह से अगर आप बना रहे हैं तो बहुत ही ज़्यादा ये अच्छा होता है। अंदर तक जो है मसाले के साथ में कटहल का कोफ्ता पक जाता है, वो कच्चा भी नहीं लगता है। तो इसी तरह से हमने टिक्की की शेप दे के इसे हल्का लाल कलर का फ्राई कर लिया है। फ्राई करने के बाद इसे हम बाहर निकाल लेते हैं और सभी टिक्की को इसी तरह से फ्राई कर लेते हैं। और ये देखिए पूरे चार बार में हमने सभी कटहल के टिक्की को बना के तैयार कर लिया है। इस तरह से ये फ्राई हो गए हैं। आप इसका कलर भी देख सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा ये क्रिस्पी भी बने हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी हैं। तो इसे ना हम रख देते हैं साइड में। तो चलिए अब हम कटहल कोफ्ता बनाने के लिए सबसे पहले मसाला तैयार करते हैं। यहाँ पर देखिए जो हमने तेल डाला था वही कढ़ाई में हमारा तेल बच गया है, उसी में हमें बनाना है। गैस को ऑन कर देंगे। तड़के के लिए हमें इसमें कुछ मेथी के दाने डाल देना है। जैसे ये अच्छे से तड़कने लगेंगे। अब जितने भी मसाले को मैंने आपको पहले दिखाया था, तैयार करके रखा था, सभी मसाला वाला पेस्ट हमें जो है तेल में डाल देना है और बहुत ही अच्छे तरीके से हमें इसे मिक्स कर देना है। तेल के साथ में मसाला बहुत ही अच्छे से मिल जाना चाहिए। देखिए लो फ्लेम पर हमें मसाले को चलाते हुए भून लेना है जब तक ये तेल न छोड़ दे। सबसे पहले हम इसमें नमक डाल देते हैं। इस बात का भी ध्यान रखना है कि नमक हमने पहले भी डाला है। अब यहाँ पर देखिए मसाले को हमने बहुत ही अच्छी तरीके से भून लिया है। मसाले ने तेल भी अच्छे से छोड़ दिया है। अब इसमें हमें करना क्या है, एक गिलास के करीब सबसे पहले हम इसमें पानी डाल देते हैं। पानी डालने के बाद बहुत ही अच्छे तरीके से हमें इसे मिला देना है। इस तरह से मिलाने के बाद अब यहाँ पे हमें करना क्या है, गैस को एकदम से लो कर देना है और इस पे हम ढक्कन लगा देते हैं। अब जो हमने इसमें पानी डाला है उसे चार से पाँच मिनट तक और पका लेते हैं। तो सबसे पहले हम इसमें ढक्कन लगा देते हैं। इसे पकते पूरे चार से पाँच मिनट हो चुके हैं। ढक्कन हटाएंगे। इस तरह से देखिए इसमें उबाल आ रही है। अब जितने भी कटहल के टिक्की को हमने बना के तैयार किया है सभी को हमें डाल देना है ये मसाले में।
इसे हम डाल के थोड़ा सा चला देंगे, इस पे ढक्कन लगा देते हैं और इसे दो मिनट के लिए और पका लेंगे लो फ्लेम पे, ताकि जो हमने कटहल की टिक्की डाली है वो मसाले के साथ में थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए। इस तरह से दो मिनट इसे पका लेंगे, अच्छे से चला देंगे। बहुत ही अच्छे तरीके से ये हमारे कटहल का जो कोफ्ता है वो बनके तैयार हो जाएगा। इसका कलर भी आप देख सकते हैं, खुशबू भी इसकी बहुत अच्छी आ रही है। बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी हमारा कटहल का कोफ्ता जो है वो बनके तैयार हो चुका है। तो हम गैस को बंद कर देते हैं। यहाँ पर हमने धनिया की पत्तियाँ जो है ऊपर से डाल दी हैं इस तरह से आप देख सकते हैं। इसका सालन भी बहुत ही ज़्यादा ठीक बना है। ये हमारा कटहल का कोफ्ता। तो चलिए मैं आपको जो है निकाल के दिखाती हूँ। और ये देखिए चटपटे और मसालेदार जो है कटहल का कोफ्ता बनके तैयार हो गया है। अगर आप सबको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाना, बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो सबसे पहले मिले आपको। ये रेसिपी आप सबको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। Thank you.